Hi friends, welcome back to my channel. iPhone 11 मैंने कर लिया है iOS 17.1.2 को अपडेटेड और उसको अब मुझे क्या क्या चेंजेस देखने को मिले हैं अपने iPhone 11 में। अगर आप दोस्तों iPhone 12 का, आईफोन XR का, किसी भी फ़ोन का चेक करना चाहते हो कि इसमें चेंजेस क्या क्या आए हैं तो मैंने जो है ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दी है, तो आप मेरे चैनल पर जाकर जो है देख सकते हो। तो बिना किसी देरी के साथ वीडियो कर लेते हैं शुरू। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए जरूर सब्सक्राइब, ताकि आपको एक न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो सिंपली फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इसका मैं साइज़ दिखा दूं कि मुझे iPhone 11 में इसका साइज़ कितना देखने को मिला था। तो सिंपली आप चेकआउट कर सकते हो। मेरे केस में इसका दोस्तों मुझे जो है साइज़ जो है वो हम कह सकते हैं ढाई सौ जी बी मुझे दोस्तों इसका जो है साइज़ देखने को मिल गया था। और इसको मैंने जो है ऑलमोस्ट कल सुबह सुबह सात के बजे, सात या फिर आठ बजे में इसके बीच में दोस्तों मैंने इसको जो है अपडेटेड कर लिया था। तो सिंपली इसका मुझे क्या क्या चेंजेस देखने को मिला है, तो मैंने सिंपली इसको अपडेटेड किया है iOS 17.1.1 से, इसलिए मुझे इसका जो है साइज़ है वो दोस्तों मुझे इतना छोटा देखने को मिला। अगर अब दोस्तों मैं किसी और अपडेट से इसको फ़ोन को अपडेट करता तो साइज़ शायद मुझे जो है साइज़ इसका कुछ और देखने को मिल जाता। तो सिंपली बिना किसी देरी के साथ वीडियो कर लेते हैं शुरू। तो सिंपली हम सेटिंग्स की तरफ चलते हैं एंड then आपको दिखा देता हूँ कि मुझे इसका जो है साइज़ क्या आ, क्या क्या मुझे इसका जो है चेंजेस देखने को मिला है। तो सिंपली हम चलते हैं सिर्फ पहले हम बिल्डर नंबर की तरफ। तो सिंपली इसका जो है अभी बिल्डर नंबर है वो दोस्तों मेरा twenty one B one zero one हो चुका है। एंड then मेरा पहले कितना था, तो सिंपली पहले मेरे दोस्तों twenty one B ninety one था और अभी दोस्तों ये से बी जी बी चेंज देखने को मिला है। और हमारा नेक्स्ट होने वाला है इसकी जो है कितनी जो है मेरी स्पेस जो है वो दोस्तों मेरी पहले अवेलेबल थी और इसकी जो है अभी दोस्तों कितनी है ऑक्यूपाई हुई है या फिर नहीं हुई है। तो सिंपली दोस्तों अभी चेकआउट कर सकते हो। अभी दोस्तों मेरे केस में जो है ट्वेंटी फोर जी बी जो है अवेलेबल है और पहले मेरी कितनी थी दोस्तों, पहले मेरी दोस्तों twenty four point ninety nine G B थी और अभी दोस्तों मेरी जो है twenty four point six G B हो चुकी है। थोड़ी बहुत जो है कैलकुलेट थोड़ी बहुत जो है मेरी जो है भरी हुई है, मतलब कि जस्ट नॉर्मल है, कुछ इतना जो है खास नहीं है। तो सिंपली ये हमारा दोस्तों अगर हम दोस्तों और के सेटिंग्स की तरफ बढ़ते हैं तो हम और दोस्तों builder number sorry model fair number की बात करें तो दोस्तों मेरा वो दोस्तों 5.000 या फिर हम 5.0.00 बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों वो मेरा दोस्तों सेम रहने वाला है iPhone 11 में। अगर कोई भी नेटवर्क के रिगार्डिंग प्रॉब्लम देखने को मिलेगी तो मैं आपके साथ जरूर डिस्कस करूँगा, इसलिए मेरा आपको जो है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है। तो अगर बढ़ते हैं आगे की तरफ तो सिंपली हम देख लेते हैं अब हम तुम्हारी स्टोरेज कितनी जल्दी जो है कैलकुलेट होती है, कितने सेकंड लेती है। तो जस्ट अब भी दोस्तों मैंने टाइप किया तो देख सकते हो आपके दो से ढाई जो है सेकंड इसलिए लिए और जस्ट अभी दोस्तों ये इसकी जो है कैलकुलेट हो चुकी है। और हम दोस्तों देख लेते हैं आज डेटा कितना मेरे दोस्तों अभी दोस्तों देख सकते हो अब ninety nine point ninety nine G B है और अब पहले मेरा कितना था तो सिंपली पहले मेरा पूरा का पूरा दस जी बी था और अभी बिल्कुल एक परसेंट जो है वो माइनस हुई है। तो सिंपली सिस्टम डेटा की अगर बात करूँ तो वो दोस्तों four point eighty six G B हुआ है और पहले मेरा कितना था वो दोस्तों मेरा जो है five point Thirty fifty three G B था। तो ये दोस्तों मुझे थोड़ा बहुत जो एक जी बी जो है फ्री देखने को मिला था। तो ये थे मैंने स्क्रीनशॉट जो कि मैंने जो है अपडेटेड करने से पहले ले लिए थे और ये थे हमारे चेंजेस और इसका जो है साइज़ इस तरह जो है साइज़ आपको जो है चेंजेस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। और इसका जो है मैं नेक्स्ट वीडियो इसके रिव्यू के लेकर आऊँगा कि इसका रिव्यू किस तरह से मुझे परफॉर्मेंस दे रहा है iOS 17.1.2 का अपडेटेड, और आपका इसका हीटिंग देख लूँगा कितनी मुझे देखने को मिल रही है iPhone 11 में या फिर iPhone 12 में, आईफोन XR में, किसी भी फ़ोन में आपका जो है कोई भी मेरे रिगार्डिंग सवाल हो तो आपको जो है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है ताकि मैं आपके जो है वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर सकूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो से वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching guys, thanks so much.